Hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं IDFC first bank LTD के बारे में और हमने प्रीवियस वीडियोस भी इस पर बनाए थे कि ये अच्छा मोमेंटम है इसमें ऊपर की ओर, और लॉन्ग टर्म के हिसाब से अगर इस स्टॉक को ख़रीदा जाए तो काफ़ी अच्छे रिटर्न्स बन सकते हैं। लॉन्ग टर्म के हिसाब से इस स्टॉक काफ़ी सिक्योर्ड है। क्यों मैं ऐसा बोल रहा हूँ? क्योंकि जो प्रमोटर्स है इसके जो टॉप शेयर होल्डिंग पैटर्न है उनमें जो टॉप प्रमोटर्स हैं उनके हिसाब से अगर देखा जाए, उनको लेके अगर देखा जाए तो स्टॉक काफ़ी सिक्योर्ड है। मैं उनके, उनका नाम भी बताऊंगा लास्ट में। तो उससे पहले अगर आप IDFC के बारे में मैं अगर बताऊँ तो गाइस फेस्टिव सीज़न आने वाला है और फेस्टिव सीज़न में IDFC जैसे स्टॉक बढ़ने वाले हैं। क्यों मैं ऐसा बोल रहा हूँ? क्योंकि एक बैंकिंग सेक्टर का स्टॉक है और बैंकिंग सेक्टर के सारे के सारे स्टॉक में अच्छा मोमेंटम होता है। कोई भी फेस्टिव सीज़न हो, खासकर दिवाली, दिवाली के टाइम तो स्टॉक काफ़ी ऊपर की ओर मोमेंटम देख, देखने को मिलता है इन स्टॉक्स में। तो देखते हैं IDFC में क्या कुछ होता है, ट्रेड वैल्यू देखते हैं, काफ़ी कुछ बातें करेंगे इस वीडियो में। उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के लेटेस्ट न्यूज़ के लिए। तो गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस यहाँ पर बात करेंगे पहले करंट प्राइस के बारे में। करंट प्राइस अगर देखा जाए IDFC first bank का तो यहाँ पर पचास रुपये पैंतीस पैसे के आसपास दिखाई दे रहा है। तो ये अगर बात करें रिटर्न्स की तो ज़ीरो पॉइंट फोर्टी फाइव पैसे के आसपास का रिटर्न भी स्टॉक दे रहा है। तो वही अगर बात करें परसेंटेज के हिसाब से तो ज़ीरो पॉइंट नाइन्टी टू परसेंट के हिसाब से स्टॉक में ऊपर की ओर मोमेंटम था। वही अगर बात की जाएगा इस क्या कुछ हुआ था प्रीवियस क्लोजिंग इसने कहाँ पर कुछ दी थी, तो बात करें अगर ओपन की, क्लोजिंग के बारे में तो हमने डिस्कस कर लिया है कहाँ पर ओपन हुआ था। तो गाइस ओपन हुआ था अड़तालीस रुपये नब्बे पैसे पर और हाई लगाया था इसने लगभग उनपचास रुपये अस्सी पैसे तक का, और लो लगाया है स्टॉक ने अड़तालीस रुपये पिचहत्तर पैसे का। वही गाइस मार्केट कैप भी अगर देख लिए तो मार्केट कैप के हिसाब से तो स्टॉक में और पॉजिटिव चीज़ें आ जाती है, क्योंकि मार्केट कैप के हिसाब से एक मिड कैप शेयर बन जाता है। क्यों मैं ऐसा बोल रहा हूँ? क्योंकि मार्केट कैप इसका है तीस पॉइंट तिरसठ हज़ार करोड़ का। तो इसके हिसाब से अगर देखें तो एक मिड कैप शेयर है, तीस पॉइंट तिरसठ हज़ार करोड़ का मार्केट कैप काफ़ी बड़ा होता है और स्टॉक का प्राइस तो आपने देख ही लिया है, काफ़ी कम है। तो गाइस अब बात करते हैं क्या कुछ बावन वीक का हाई है और क्या कुछ बावन वीक का लो है। तो हाई की बात करें तो यहाँ पर उनसत्तर रुपये तीस पैसे के आसपास का हाई दिखाई दे देगा और लो की अगर बात करें तो उनतीस रुपये पिचहत्तर पैसे के आसपास का स्टॉक का लो है। तो हाई भी अच्छा है, तो हाई की ओर ही बढ़ने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि पिछले टाइम फ्रेम पर अगर आप देखो तो काफ़ी डाउन ट्रेंड में था, बट अभी ये अच्छा ऊपर की ओर मोमेंटम बताते हुआ दिखाई दे रहा है।
तो गाइस अब बात कर लेते हैं क्या कुछ रेजिस्टेंस लेवल है और क्या कुछ सपोर्ट लेवल है। तो रेजिस्टेंस लेवल भी इंपॉर्टेंट है जानने के लिए और सपोर्ट लेवल भी, क्योंकि सपोर्ट लेवल से काफ़ी कुछ बातें हमें पता चल जाती है। स्टॉप लॉसेस कहाँ लगाना है, रेजिस्टेंस लेवल से ये पता चल जाता है कि स्टॉक में क्या कुछ मोमेंटम है और कितना कुछ बढ़ सकता है। तो ये चेंज होते रहता है, बट हम बात कर लेते हैं अभी जो शो हो रहा है। तो इसके हिसाब से अगर फर्स्ट रेजिस्टेंस लेवल की अगर बात करूँ तो उनपचास रुपये अट्ठासी पैसे के आसपास का दिखाई दे रहा है। और वही अगर सेकंड रेजिस्टेंस लेवल की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर पचास रुपये सैंतीस पैसे के आसपास दिखाई दे रहा है। और वही अगर थर्ड रेजिस्टेंस लेवल की अगर मैं बात करूँ तो पचास रुपये तिरानवे पैसे के आसपास दिखाई दे देगा। वही गाइस सपोर्ट लेवल्स की बात की जाए तो सपोर्ट लेवल भी इंपॉर्टेंट होता है और फर्स्ट सपोर्ट लेवल के हिसाब से अगर देखा जाए तो यहाँ पर आपको क्लियरली दिख जाएगा अड़तालीस रुपये तिरासी पैसे के आसपास का सपोर्ट लेवल है। और सेकंड सपोर्ट लेवल के हिसाब से देखा जाए तो अड़तालीस रुपये सत्ताईस पैसा है। और थर्ड सपोर्ट लेवल को ही अगर देख ले तो यहाँ पर सैंतालीस रुपये अठहत्तर पैसे के आसपास का यहाँ पर सपोर्ट लेवल दिख जाएगा थर्ड वाला। तो गाइस रेजिस्टेंस लेवल और सपोर्ट लेवल इंपॉर्टेंट होते हैं, दोनों ही इंपॉर्टेंट होते हैं और इनसे हमें पता चल जाता है। और उनपचास रुपये तक तो अभी चले गया है, बट हो सकता है मंडे के दिन और बढ़ जाए और दिवाली तक तो स्टॉक में मोमेंटम ही रहने वाला है। और गाइस उसके बाद बात आती है रेजिस्टेंस लेवल सपोर्ट लेवल तो हमने देख लिया है। तो अब बात करेंगे प्राइस परफॉर्मेंस के बारे में। प्राइस परफॉर्मेंस के बारे में अगर देखा जाए तो क्या कुछ स्टॉक परफॉर्म करता है उसके बारे में हमें पता चल जाता है। तो यहाँ पर पीछे से अगर देखें थ्री ईयर्स से अभी इस हफ्ते तक क्या क्या कुछ डाटा है यहाँ पर है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो। अब बात करेंगे फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात कर लेते हैं थ्री इयर्स की। तो थ्री इयर्स के हिसाब से अगर देखा जाए तो पैंतीस परसेंट के हिसाब से प्राइस परफॉर्मेंस में इंप्रूवमेंट था और वन ईयर की बात करें तो अट्ठावन परसेंट था। ईयर हाफ की अगर बात करें तो तैंतीस पॉइंट तैंतीस परसेंट है। और वही अगर बात करें थ्री मंथ्स का तो यहाँ पर माइनस में दिख जाएगा। माइनस यहाँ पर minus eight point eighteen percent के आसपास दिख माइनस में दिखाई दे रहा है। और वही अगर बात करें प्रॉफिट में कब गया था, प्रॉफिट में गया था गाइस, फिर से रिकवरी करते हुए आ रहा है। वन मंथ की अगर बात करें तो यहाँ पर यहाँ पर प्लस में है three point zero two percent के समथिंग। और वही अगर देखा जाए वन वीक का अभी की बात करूँ three point three five percent के आसपास तक ये पॉजिटिव है। तो और भी ये इम्प्रूवमेंट इसमें होने वाला है क्योंकि फेस्टिव सीजन है, दिवाली है और दिवाली में काफ़ी कुछ स्टॉक्स बढ़ते ही जाते हैं गाइस। तो देखना होगा क्या कुछ होता है। और आगे बढ़ते हुए ट्रेड वैल्यू के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो ट्रेड वैल्यू के हिसाब से पता चल जाता है कि क्या कुछ खरीदारी हुई है और क्या कुछ मोमेंटम स्टॉक्स में चल रहे हैं, बायर्स कितने हावी है, सेलर्स कितने हावी है। तो यहाँ पर पीछे से देखते हैं कि क्या पिछले मंथ क्या हुआ था। तो थ्री करोड़ के आसपास का यहाँ पर ट्रेड वैल्यू आपको दिख जाएगा और वन करोड़ के समथिंग का यहाँ पर कॉम्बिनेंट डिलीवरी भी आपको देखने को मिल रही है। और वही वन वीक का एवरेज की बात की जाए तो थ्री करोड़ के समथिंग वन वीक के एवरेज पर आपको दिख जाएगा यहाँ पर ट्रेड वैल्यू। और वही अगर बात की जाए तो यहाँ पर वन वीक का एवरेज अगर देख लिया जाए तो वन करोड़ के आसपास का यहाँ पर सिर्फ कॉम्बिनेंट डिलीवरी देखने को मिल रही है। तो वन मंथ और वन वीक का काफ़ी सिमिलर है। वही अगर देखा जाए तो वही आपको सीन देखने को मिल जाएगा, थ्री करोड़ के समथिंग का ट्रेड वैल्यू और वन करोड़ के समथिंग की कॉम्बिनेंट डिलीवरी वही है, सेम है। और अभी की ही बात की जाए तो अभी थ्री करोड़ के समथिंग का ट्रेड वैल्यू था और वन करोड़ के समथिंग की कॉम्बिनेंट डिलीवरी। तो काफ़ी कुछ चीज़ें जो है वो काफ़ी सिमिलर आपको देखने को मिल जाएगी गाइस, क्योंकि पिछले एक महीने से अब तक तीन करोड़ के आसपास ही ट्रेड वैल्यू और कॉम्बिनेंट डिलीवरी काफ़ी सेम है। हंड्रेड परसेंट तो नहीं कह सकता हूँ, बट काफ़ी कुछ सिमिलरिटी है इन दोनों में। तो बात करते हैं कम्युनिटी सेंटीमेंट्स के हिसाब से तो बायर्स काफ़ी हावी हैं और बात करते हैं गाइस रेवेन्यूज़ की, तो रेवेन्यूज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं किन्हीं भी स्टॉक के लिए, तो रेवेन्यूज़ के बारे में डिस्कस करना काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो बात करेंगे 2017 के रेवेन्यू की और 2021 तक के, तो बात करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो एक रैली में ऊपर की ओर बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। और 2017 के ही रेवेन्यू की अगर बात करूँ तो आठ हज़ार पाँच सौ अठहत्तर करोड़ का रेवेन्यू जनरेट कर दिया था 2017 में। वही गाइस अगर बात करें 2018 की तो नौ हज़ार अट्ठानवे करोड़ के आसपास का रेवेन्यू जनरेट किया था यहाँ पर 2018 में। और 2019 में यहाँ पर आप देख सकते हो काफ़ी बढ़ गया था, लगभग 12,204 करोड़ का रेवेन्यू था। 2020 में 16,240 करोड़ का रेवेन्यू था। 2021 में 15,968 करोड़ का रेवेन्यू था। तो ईयर ऑन ईयर जो रेवेन्यूज़ जनरेट हुए हैं वो काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी काफ़ी अच्छे तरीके से रेवेन्यूज़ जनरेट हुए हैं। और अभी 2021 अभी भी ख़त्म नहीं हुआ है। और 2020 की ही बात कर ले तो कोविड के टाइम भी स्टॉक में इम्प्रूवमेंट था, जैसे पीएनबी के सारा स्टॉक में, और कोविड के टाइम भी इनमें नीचे नहीं आए थे बैंकिंग सेक्टर्स, तो ये बढ़ने की भी तब कोशिश कर रहे थे और अभी भी बढ़ने की कोशिश कर रहा है। तो गाइस अब बात करते हैं कि क्या कुछ नेट प्रॉफिट जनरेट किए गए हैं। नेट प्रॉफिट बात करेंगे 2017 से 2021 तक के। 2017 के रेवेन्यू नेट प्रॉफिट की बात कर ले तो एक हज़ार तिरसठ करोड़ के आसपास का नेट प्रॉफिट जनरेट हुआ था 2017 में। 2018 की बात करें तो 955 करोड़। तो दो साल तो काफ़ी अच्छे गए थे 2017, 2018, फिर 2019 और 2020 में क्या कुछ हुआ। 2019 में माइनस में चली गया बैंक, और यहाँ पर आप देख सकते हो माइनस एक हज़ार आठ सौ अस्सी करोड़ तक माइनस में चले गया था। फिर 2020 की ही बात कर ले माइनस दो हज़ार आठ सौ तिरतालीस करोड़ के आसपास माइनस में चले गया था। तो यहाँ पर दो साल काफ़ी बुरे थे इसके लिए, क्योंकि माइनस में ही नेट प्रॉफिट था, रिजल्ट्स भी अच्छे खासे नहीं आए थे। वही इन्होंने रिकवर किया 2021 में। 21 में काफ़ी अच्छा कमबैक इन्होंने किया है। और 2021 में की बात की जाए 2021 में तो चार सौ तिरासी करोड़ के आसपास का नेट प्रॉफिट जनरेट किया है, और जो कि काफ़ी पॉजिटिव बात है स्टॉक को लेकर, क्योंकि आप देख सकते हो गाइस चार सौ तिरासी करोड़ का नेट प्रॉफिट जनरेट कर दिया 2021 में और अभी भी साल ख़त्म नहीं हुआ है। अब बात करते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न की। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न को अगर आप देखो ध्यान से अगर देखो तो काफ़ी स्टेबल है। प्रमोटर्स की होल्डिंग स्टेबल है, F I D I public तो काफ़ी स्टेबल है, काफ़ी बराबर के तरीके में ये होल्डिंग्स यहाँ पर दिख जाएगी, क्योंकि प्रमोटर्स की होल्डिंग अगर देखी जाए तो thirty six point fifty six percent के आसपास की होल्डिंग है प्रमोटर्स की, और जो एफ I की होल्डिंग है fifteen point zero nine percent, और जो डी I की होल्डिंग है वो है लगभग सिक्सटीन पॉइंट फोर्टीन परसेंट, और जो पब्लिक होल्डिंग है और thirty two point twenty two percent के आसपास। और जो टॉप होल्डर्स है, जो टॉप शेयर होल्डर्स है, खुद IDFC financial holding company limited है, वो है thirty six point fifty six percent के आसपास की। वही एफ की होल्डिंग बात की जाए तो ओडिशा फोर्टी फोर एस की अगर बात की जाए, इनकी होल्डिंग है टॉप पर और वो है थ्री पॉइंट सिक्सटी एट। और वही गाइस अगर बात करें यहाँ पर डे साइड इन्वेस्टमेंट एलटीडी की तो वन पॉइंट फोर्टी एट परसेंट। और यहाँ पर आप देख सकते हो वैली गिफ्ट रोड की अगर बात की जाए तो वन पॉइंट सिक्स परसेंट। तो डीआई की होल्डिंग में भी क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर्स है, आईसीआईसीआई, बजाज, आदित्य बिरला। तो होल्डिंग्स तो काफ़ी तगड़ी है। म्यूचुअल फंड्स की बात कर ले, यहाँ पर पब्लिक होल्डिंग्स की बात कर ले तो होल्डिंग काफ़ी अच्छी है। सो गाइस लॉन्ग टर्म के हिसाब से काफ़ी अच्छा स्टॉक है, खरीदना चाहते हो तो बिल्कुल खरीद सकते हो। सो गाइस वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you.